बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज जो लेक्चर नंबर टू है fsc के लिए, चैप्टर वन के लिए, वो है descriptive and inferential statistic. First of all मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास descriptive statistics क्या है और inferencial statistics क्या है। स्टूडेंट, अगर हम वैसे ही देखें इनका मीनिंग कि descriptive का मीनिंग क्या है और inferencial का मीनिंग क्या है, तो देखें descriptive बोलते हैं डिस्क्राइब करना किसी चीज़ को, ठीक है, कि आप किसी चीज़ को, आप उसकी समरी बता रहे हो, उसको डिस्क्राइब कर रहे हो, that is called descriptive statistic. और inferencial statistics हमारे पास क्या है कि आप किसी चीज़ के बारे में मफरूज़ात बना रहे हो, आप स-, उस समरी की बेसिस पे नेक्स्ट इन्फ्रेंसेस बना रहे हो, मफरूज़ात बना रहे हो कि आपको क्या लगता है कि आपने जो, अ, पहले जो numerical data collect किया है, एनालाइज किया है, रिप्रेजेंट किया है, उसकी बेस पे क्या लगता है कि जो आपने इन्फ्रेंसेस बनाया है it's a true और रॉन्ग, ठीक है। अब मैं इसकी प्रॉपर आपको डेफिनेशन पहले बताती हूँ कि हमारे पास जो descriptive statistics होती है, हम कहते हैं is that branch of statistic which deals with concepts and method concern with summarization. अब descriptive statistics जो हमारे पास है ये किसके साथ डील करती है? डील्स करती है किसके साथ आपके पास? Concepts, concepts, method concern with summarization, summarization. जो आप समरी बना रहे होते हो किसी चीज़ के बारे में, उस चीज़ के बारे में ये क्या कर देती है, समराइज्ड कर देती है आपके डिस्क्रिप्शन को और आपके डिस्क्राइब करती है। डिस्क्राइब किसको करती है? इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को, जो आपके इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, वो करेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको ये डिस्क्राइब करती है, उसको हम कहते हैं descriptive statistic of the numerical data. ये जो डिस्क्राइब इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ना, वो क्या होते हैं? Numerical data होता है, numerical data. क्योंकि आपने पढ़ा है कि जो हमारे पास टू टाइप्स का data है, एक क्वांटिटेटिव होता है, एक क्वालिटेटिव होता है, but we are discussing about the descriptive in statistics. तो statistics में हमेशा आपके पास numerical data जो है वो वैल्यूएबल होता है। Numerical data को हम एनालाइज करते हैं। ये characteristics of the statistics में है कि हम numerical data को यूज़ करते हैं और numerical information collect करते हैं। तो descriptive statistics क्या करती है? डील्स करती है concepts, method concern with summarization और डिस्क्राइब करती है इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को numerical data को। तो ये हमारे पास आ जाती है descriptive statistics. अगर मैं इसको प्रॉपरली पढ़ूँ तो हम कहते हैं कि descriptive statistic is that branch of statistic which deals with concern with concepts, method concerned with summarization and descriptions of important aspects of numerical data. अच्छा, this area of study consist of, अब ये जो एरिया है ना, ये किस किस पे कंसिस्ट होता है? हम कहते हैं कि data अगर हमारे पास है, ग्राफिकली है, ग्राफिकली हमने रिप्रेजेंट किया है और फ्यू numerical क्वांटिटीज़ हैं। अगर आपके पास numerical क्वांटिटीज़ आ गई हैं, यहाँ मैं लिख देती हूँ, हमारे पास numerical क्वांटिटीज़ हो जाती हैं, ग्राफिकली हम रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं और indicate spread of the data जो आप मेजर ऑफ डिस्पर्जन में पढ़ते हो, स्प्रेड ऑफ data को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं। यहाँ हमारे पास क्या आ जाता है, सेंटर ऑफ द data जो आप एवरेज वगैरह पढ़ते हो, सेंट्रल ऑफ data. तो ये हमारे पास all the things include in the descriptive statistic. अच्छा, inferencial statistics मैंने अभी आपको डिस्क्राइब किया है कि हम क्या बनाते हैं, inferencial बनाते हैं, but on the basis of these descriptive statistic पे, कि हम descriptive statistics पे जो कंक्लूजन आ रहा होता है उसकी बेस पे हम इन्फ्रेंसेस बना रहे होते हैं। तो हम कहते हैं inferential statistic deals with procedure for making inferences. अब ये किसको डील्स करती है, मेकिंग प्रोसीजर, मेकिंग ये हमारे पास क्या होता है कि डील्स करती है making procedure, making procedure for making for making inferences, making inferences main thing जो है कि इन्फ्रेंसेस बनाने के लिए जो प्रोसीजर्स हम फॉलो कर रहे होते हैं उसके लिए ये काम करती है। हम कहते हैं deals with procedure for making inferences about characteristic that describe the large group of the data और the whole call the population from the knowledge derive only a part of the knowledge sample. अब यहाँ हमारे पास क्या आ जाते हैं, जिस तरह हम टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस पढ़ते हैं, प्रोबेबिलिटी पढ़ते हैं या इन्फ्रेंसेस आप बना रहे हो, तो ये हमारे पास मेन जो आपके पास आ जाता है ना टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस, क्योंकि टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस में सैम्पलिंग में जो हम पढ़ रहे होते हैं टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस, वहाँ आप क्या बना रहे होते हो, इन्फ्रेंसेस बना रहे होते हो अपनी जो कलेक्ट कलेक्ट आपके पास जो कलेक्टेड information होती है उसकी बेस पे आप इन्फ्रेंसेस बना रहे होते हो। अब इसी की अगर मैं एग्जांपल आपको क्लियर करूँ, हम एक एग्जांपल लेते हैं। अगर मैं कहती हूँ कि Aamir wants to describe the variation in his four test scores in statistic, उसके फोर, फॉर एग्जांपल आमिर है, एक स्टूडेंट है, उसके फोर टेस्ट हुए हैं और उसने उस टेस्ट में अपने एवरेज स्कोर्स बयान किए हैं, डिस्क्राइब किए हैं, that is called descriptive. क्योंकि descriptive statistics क्या होती है, डिस्क्राइब करती है इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को। अगर उसने फोर टेस्ट में जितने स्कोर लिए उसको डिस्क्राइब करी, that is descriptive statistic. Inferential statistics क्या है कि उन फोर टेस्ट की बुनियाद पे would like to predict the variation in the final statistic test. उन फोर टेस्ट की बुनियाद पे वुड लाइक टू टेस्ट, वो क्या करते हैं कि प्रिडिक्ट करना चाहता है variation in his final test के लिए। उसने फाइनल टेस्ट दिए नहीं है, बट उन फोर, जैसे कि मैं नॉर्मल एग्जांपल देती हूँ, आप कॉलेज में पढ़ रहे हो, स्कूल्स में पढ़ रहे हो, तो टीचर्स जो हैं आपके टेस्ट की बेसिस पे उनको लगता है कि ये जो स्टूडेंट है ये टॉप करेगा, ठीक है, या ये फर्स्ट पोजीशन पे होगा। वो क्यों, वो इन्फ्रेंसेस बना रहे होते हैं, जो आपने डिस्क्राइब किया होता है data, जो आपने डिस्क्राइब शेप में समराइज करके आपका टीचर जो है वो एनालाइज करता है, उसको रिप्रेजेंट करता है एंड then conclusion निकालता है और इन्फ्रेंसेस बना रहा होता है कि इस टेस्ट के बेस पे लगता है कि ये स्टूडेंट जो है टॉप करेगा, तो दैट इज़ द इन्फ्रेंसेस। तो ये आपके इन्फ्रेंसेस में इंक्लूड होते हैं। इसी तरह अगर हम कहते हैं cricket player wants to find, find his scores average for the last twenty games, अगर एक क्रिकेट प्लेयर है वो लास्ट ट्वेंटी गेम्स के स्कोर्स फाइंड करता है, that is called the descriptive statistic, क्योंकि वो डिस्क्राइब कर रहा है। लेकिन उन ट्वेंटी बेस, ट्वेंटी मैचेस की बेस पे अगर वो करता है कि want to estimate his chance scoring based on the current seasonal average, अगर वो वांट्स टू एस्टिमेट, अगर वो एस्टिमेट करता चाहता है चांसेस को कि कितने उसके पास चांसेस हैं कि वो अपने जो स्कोर्स है उसको और अच्छे ला सकते हैं फॉर द फाइनल सीजन के लिए, <coughs> तो वो आपके पास descriptive statistics, inferencial statistics में आ जाता है। अच्छा, हम descriptive statistics को जो है डिडक्शन स्टैटिस्टिक भी कहते हैं। अक्सर ये दूसरा वर्ड भी यूज़ हो रहा होता है तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो रही होते हैं, तो डिडक्टिव स्टैटिस्टिक भी कहते हो। और inferencial statistics को आप इंडेक्ट इन इंडक्टिव स्टैटिस्टिक भी कहते हो। तो they are the both the same things हैं, ठीक है। Descriptive एंड डिडक्टिव आपके पास सेम है, inferencial और इंडक्टिव आपके पास सेम थिंग्स हैं, इनके नाम है। अब मैं अगेन आपको बता रही हूँ कि descriptive हमारे पास क्या था। आप कहते हो कि deals with collection of data, its presentation in various forms such as tables, graph, diagrams, finding average and other measures which would uh, describe the data. The purpose of descriptive statistic is to present the information in such a way as can readily help the decision maker. For example, businessmen make use of descriptive statistic in presenting their annual reports. Businessmen अपनी descriptive statistic को प्रेफर करते हैं कि वो जो annual reports में उन्होंने जो चीज़ सेल किया होता है उसको tables में, ग्राफ में, आपको डायग्राम्स में रिप्रेजेंट करते हैं, तो that is called descriptive statistic. Inferential statistic क्या है या inductive statistic deals with techniques used for analyzing the data, making the estimates and drawing conclusion from limited information, taking on sample basis and testing the reliability of the estimates. In drawing conclusion, the decision maker may use the theory of probability to minimize risk. Modern statistics is mainly concerned with drawing conclusion about population from sample drawn from the population that is used in testing of hypothesis. Sampling में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है, तो वो डील्स करता है अनसर्टेनिटीज़ को हमारे पास जब प्रोसीजर्स है, टेक्निक्स हैं फॉर analyzing द data के लिए and estimates and drawing conclusion. तो ये स्टूडेंट हमारे पास डिफरेंस था for the descriptive and inferential statistic. I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको इसमें किसी किस्म की कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।